Hello friends, this is Manish Verma, UPSC faculty at Vatican Institute Rohtak. आज मैं आपसे बात करने वाला हूं इंडिया के सबसे मुश्किल exam UPSC civil service exam के बारे में। आप लोगों को पता ही होगा कि इस एग्ज़ाम को क्रैक करने के बाद जो सिलेक्शन होता है वो IAS, IFS, IPS, IRS and other various covetous jobs के लिए होता है। सीधा कोई भी स्टूडेंट है या कोई भी परीक्षार्थी है वो इसके थ्रू गजटेड अफसर की पोस्ट मिलती है। बहुत ज़्यादा फैसिलिटीज़ होती है, बहुत ज़्यादा पावर होती है। हर कोई इस एग्ज़ाम की तैयारी करना चाहता है, लेकिन दिक्कत आती है जब इसके सिलेबस, जब इसके एग्ज़ाम की तैयारी के लिए जो बुक लिस्ट होती है उसको देखा जाता है। सिलेबस और इसकी बुक लिस्ट की बात करें तो ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो बहुत ही अनसर्टेन है। UPSC ने कभी भी अपना सिलेबस कन्फाइंड नहीं किया है कि आपको हिस्ट्री में इतना ही पोर्शन पढ़ना है, POLITY में आपको इतना ही पोर्शन तैयार करना है। बहुत ही डायनामिक सिलेबस रहता है इसका, आपको हर चीज़ के लिए तैयार रहना पड़ता है। एंड मोर ओवर आप सिर्फ किताबों के ऊपर डिपेंड नहीं रह सकते। इसके अलावा न्यूज़पेपर, current affairs के ऊपर आपकी डिपेंडेंसी जब तक नहीं होगी या जब तक आप उसकी सिग्निफिकेंस को नहीं समझोगे, आप इस एग्ज़ाम के बारे में सोच भी नहीं पाओगे। क्योंकि आज के ट्रेंड के अकॉर्डिंग UPSC ने current affairs 40 टू 50% तक अपने एग्ज़ाम का एक पार्ट बना लिया है। यानी सिर्फ बुक्स अगर आप करने लग रहे हो तो ये मत सोचना कि आप UPSC एग्ज़ाम की तैयारी करने लग रहे हो, unless and until you are not preparing your current affairs from newspaper and other various sources, for example PIB, current affair magazines, Kurukshetra Yojana and etcetera. So बिना किसी की दे-, देरी के स्टार्ट करते हैं इसके बारे में वन बाय वन, जो चीज़ें होती हैं, कैसे क्या कुछ एग्जाम के अंदर पूछा जाता है, क्या कुछ आता है, क्या इसकी स्टेजेस होती है, क्या क्या इसकी बुक होती है, जिसके थ्रू हम कुछ हद तक इसके सिलेबस को या इसके क्वेश्चंस को लिमिट में ला सकते हैं। या जो अदर टॉपर्स होते हैं वो कौन सी किताबें, कौन सा study material फॉलो करते हैं मेनली, जिसके थ्रू वो अपने बेसिक कंसेप्ट्स को कवर करते हैं। उसके अलावा अपनी तैयारी को उस लेवल तक लेके जाते हैं कि एग्ज़ाम क्रैक किया जा सकता है। So let's start. जब आप इसका फॉर्म भरते हो तो फॉर्म भरने के बाद इसके एग्ज़ाम के जो स्टेजेस होते हैं वो प्री, मेंस और इंटरव्यू, जिसको हम पर्सनैलिटी टेस्ट भी बोलते हैं, इन थ्री फेसेस के अंदर आपका जो एग्ज़ाम की पूरी की पूरी प्रोसीजर है वो फॉलो होती है। तो जो प्री एग्ज़ाम होता है उस प्री एग्ज़ाम आपका संडे को दो पार्ट में होता है, एक मॉर्निंग शिफ्ट में होता है, दूसरा आपका इवनिंग शिफ्ट में होता है। मॉर्निंग शिफ्ट में जो एग्ज़ाम होगा वो बेसिकली आपके जनरल स्टडीज़ के बारे में होगा, और जो इवनिंग सेशन में होता है वो आपका एप्टीट्यूड टेस्ट होता है। जनरल स्टडीज़ के अंदर आपसे history, polity, geography, environment, ecology, economics and more over current affairs, इनके बारे में आपसे पूछा जाता है। और आपके एप्टीट्यूड टेस्ट की बात करें तो उसके अंदर आपका जनरल maths आता है। उस जनरल maths के अंदर जैसे टाइम स्पीड डिस्टेंस हो गया, वर्क टाइम एंड वर्क हो गया, या आपके अदर पोर्शंस होते हैं, simple interest, compound interest, probability, computations, ये सारी की सारी चीज़ें पूछी जाती है। लेकिन जो SSC की तैयारी करने लग रहे हैं वो ये मत सोचना कि इसमें ट्रिग्नोमेट्री आएगा, ट्रिग्नोमेट्री इसमें नहीं पूछा जाता। डीआई का पोर्शन आता है, प्रोबेबिलिटी आती है, लेकिन इसके अंदर अलजेब्रा नहीं आता। इसके अंदर बहुत ही बेसिक कंसेप्ट के परसेंटेज प्रॉफिट लॉस जैसे चैप्टर्स पूछे जाते हैं, जो कि अंडरस्टैंडिंग लेवल पे ज़्यादा अप्रोचेबल होते हैं। अगर आप फॉर्मूला बेस भी आप तैयारी करके जाओगे तो शायद मुश्किल ही है कि आप इस एग्जाम के जो क्वेश्चंस के पैटर्न को समझ भी पाओ। तो इसलिए आपको maths भी प्रिपेयर करना है तो वो बेसिक कंसेप्ट्स के साथ होना चाहिए। बहुत ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं आएंगे, बस स्टेटमेंट ऐसी होगी कि अगर आप उसको अंडरस्टैंड कर लो तो आप वो एग्जाम, वो क्वेश्चन आप क्रैक कर सकते हो। दोनों के दोनों ही जो आपके एग्जाम होने हैं, चाहे वो आपका जनरल स्टडीज़ का है और चाहे वो आपका सी सेट का है, यानी जिसको हम एप्टीट्यूड टेस्ट बोल रहे हैं, दोनों के दोनों 200 मार्क्स के। जनरल स्टडीज़ के अंदर आपके पास 100 क्वेश्चंस आएंगे। Each question will carry 2 marks and each negative question will carry minus one by third. ये दोनों के दोनों एग्जाम के बारे में स्कीम। लेकिन जो आपका सी सेट होता है उसके अंदर नंबर ऑफ क्वेश्चंस 80 क्वेश्चंस होंगे। पहले एग्जाम में आप कितना भी स्कोर कर लो, वो जस्ट आपका नेक्स्ट फेज जो कि आपका मेंस का एग्जाम होता है उसके अंदर एक एंट्री पॉइंट ही डिसाइड करेगा। मींस ना तो आपका जो जीएस का पेपर होगा इसके नंबर काउंट होने वाले हैं, ना आपका जो सी सेट का एग्जाम होगा क्रैक इसके नंबर काउंट होने वाले हैं। सिग्निफिकेंस क्या आती है? सिग्निफिकेंस ये आती है कि जो आपका जी एस वन है ये डिसाइड करेगा कि आप मेंस का एग्जाम देने बैठोगे या नहीं बैठोगे, सिर्फ इतना सा। और जो आपका सी सेट का एग्जाम होगा या एप्टीट्यूड टेस्ट होगा ये डिसाइड करेगा कि आपका जी एस वन चेक होगा या नहीं होगा। माय डियर फ्रेंड्स, जब आप I S, I P S, I F S, I R S जैसी पोस्ट पे बैठते हो तो वहाँ पे जस्ट ये नहीं है कि आपको जनरल स्टडीज़ के बारे में, सामान्य ज्ञान, सामान्य अध्ययन के बारे में पता होना चाहिए। आपके सामने जो बैलेंस शीट्स आती हैं, जो भी रिवेन्यू कलेक्ट होता है वो कैलकुलेटिव फॉर्म में आता है, बड़े-बड़े मैनेजर साहब से बात करने आते हैं, तो आपका जो एप्टीट्यूड होगा वो उसके बराबर का होना चाहिए ताकि आप उनकी बातों को, उनके डॉक्यूमेंट्स को समझ सको, उसमें से कुछ गलतियां हैं तो उन गलतियों को ढूंढ सको और या फिर रेक्टिफाई उनको करवा सको। तो इसलिए आपके अंदर एक बेसिक ये समझ होनी चाहिए कि maths कैसे काम करता है, चार्ट्स, डीआई, डाटा इंटरप्रिटेशन वो कैसे काम करता है, जनरल english क्या होती है, reasoning क्या होती है। तो जब ये एग्ज़ाम के एक पार्ट बनाया गया था सी सेट, उसके बाद कुछ सालों में ही काफ़ी हंगामा हुआ था और उस हंगामे के बाद जो आपका सी सेट का एग्ज़ाम होता है इसको जस्ट क्वालिफाइंग बना दिया।
क्वालिफाइंग इन द सेंस यानी आपको इसके अंदर कोई बहुत ज़्यादा स्कोर नहीं बनाना, आपको जस्ट जितने नंबर का ये एग्ज़ाम है उसका ये 33% तक ही आपका पॉजिटिव मार्क्स होने चाहिए। अगर आपके 33% पॉजिटिव मार्क्स निकल के आ जाते हैं तो आपका जी एस वन चेक होगा। लेकिन अगर आपने जी एस वन में 100 के 100 क्वेश्चन ठीक कर दिए, लेकिन सी सेट में आप 33% जो कि क्वालिफाइंग मार्क्स है वो नहीं ला पा रहे हो, तो आपका जी एस वन चेक ही नहीं होगा। ये इसके अंदर बहुत ही अजब सी चीज़ है कि जो आपका जी एस वन होगा वो आपका एग्ज़ाम पहले होगा, जी एस वन के बाद आपका सी सेट होता है, लेकिन सी सेट क्लियर करना आपके लिए ज़रूरी है, तभी आपका जी एस वन क्लियर होगा। और जब G S, sorry, G S one check होगा, और जब जी एस वन आप उसके अंदर मार्क्स अच्छे लेके आते हो तो उसके बेस पे एक कट ऑफ तैयार की जाती है। उस कट ऑफ के बेस पे वे डिसाइड करते हैं कि भाई जी एस मेंस के लिए जो आपका एग्जाम होना है उसके लिए किन किन स्टूडेंट्स को हम अलाउ करने वाले हैं, किन किन स्टूडेंट्स को हम रोल नंबर देने वाले हैं। तो खैर ये बात तो हो गई आपके प्री के बारे में। प्री के बारे में अभी जस्ट आपको दो बातें ध्यान में रखनी है। पहली बात तो ये है कि भाई दोनों के नंबर काउंट नहीं होने वाले फाइनल लिस्ट के अंदर, और दूसरी बात ये कि सी सेट आपको 33% तक क्लियर करना ही करना है, उसको पॉजिटिव मार्क्स मिले के आना ही आना है, अदरवाइज आपका जी एस वन चेक ही नहीं होगा। आप मेंस के बारे में सोच ही नहीं सकते, चाहे आपका जी एस वन कितना भी अच्छा हुआ हो, तो आप उस सब्जेक्ट को, उस टॉपिक को इग्नोर नहीं कर सकते। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। अब बात करते हैं कि आपका सी सेट क्लियर हो गया, आपका जी एस वन चेक हो गया, आपका नाम आ गया मेंस की लिस्ट में, तो आप मेंस का एग्ज़ाम देने जाते हो, तो वहाँ पे सबसे पहले आपके english और मैं हिंदी, english और हिंदी के आपके एग्ज़ाम होते हैं। दोनों के दोनों अलग-अलग एग्ज़ाम होंगे, दोनों के दोनों फिर से क्वालिफाइंग नेचर के होंगे, और फिर से दोनों के ही मार्क्स आपकी फाइनल काउंट नहीं होंगे। आपका जो फाइनल स्कोर है उसके अंदर ना तो प्री के जो दो एग्ज़ाम हुए उसके नंबर काउंट होने वाले हैं, मेंस के अंदर जो आपका हिंदी और english का जो आपका एग्ज़ाम होने लग रहा है इसके नंबर भी काउंट नहीं होंगे। तो अब बात करते हैं जहाँ से आपके नंबर काउंट होने स्टार्ट होते हैं, जो आपका एक स्कोर का पार्ट बनेगा। जैसे सबसे पहले हुआ आपका पेपर वन, जो कि आपका होता है एस ए, 250 मार्क्स का होता है। इसके अंदर बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं, अलग-अलग फील्ड से होते हैं, साइंस टेक्नोलॉजी से होते हैं, फिलोसफी से होते हैं, current affairs से होते हैं, सोसाइटी से होते हैं।
उसके ऊपर आपको बहुत ही लेंथी, फॉर एग्जांपल मैं आपको कह दूँ 1250, 1250 शब्दों का आपको एक अच्छे तरीके से ऐसे लिखना होता है। अब बात करते हैं कि अगर मान लो कोई भी टॉपिक आ गया, उस टॉपिक के बारे में अगर आप कुछ भी लिखना स्टार्ट करते हो तो वो जस्ट एक ट्रेडिशनल वे नहीं होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल अगर आपसे पूछा जाए कि भाई गाय के ऊपर कोई ऐसे लिखना है, राइट एन ऐसे ऑन काउ, और अगर आप वही जो बचपन वाला हमारा एक ट्रेडिशनल ऐसे होता है उसी को लिखने लग जाओगे, कोई स्कोर नहीं आएगा। आपको गाय को लेके पर्टिकुलर हिस्ट्री में भी, POLITY में भी, ज्योग्राफी के अंदर भी, एनवायरनमेंट के अंदर भी, साइंस एंड टेक्नोलॉजी के अंदर भी और current affairs के अंदर भी सारे के सारे डायमेंशंस कवर करने होते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आप हिस्टोरिकल फैक्ट को लेके आओगे तो आप बताओगे कि जैसे आर्यंस हुआ करते, आर्यंस के आने के बाद ही जो गाय है इनकी यहाँ पे इंपॉर्टेंस बननी स्टार्ट हुई थी। गाविस्टी जैसे यहाँ पे युद्ध हुआ करते थे, गो गन्ने, कोई भी मेहमान आता था तो उसको गाय का मांस दिया जाता था। हिस्टोरिकल इवेंट हो गई। उसके बाद फिर आप चाहे तो मैथि-, मिथोलॉजिकल इवेंट्स इसके साथ जोड़ सकते हो। लॉर्ड कृष्णा, लॉर्ड कृष्णा और गाय का जो प्रेम है उसके बारे में हर कोई जानता है, उसको आप ऐड कर सकते हो। फिर आप जियोग्राफिकल वे जोड़ सकते हो कि जो स्विट्जरलैंड या फिर जो आपके टेम्परेट रीजन होते हैं, नॉर्थ वाले रीजन होते हैं, वहाँ पे जो गाय होती है उन गायों की ब्रीड्स बहुत अच्छी होती है, दूध बहुत ज़्यादा अच्छा देती है वे। उसके बाद फिर आप कंपेयर कर सकते हो अलग अलग कॉन्टिनेंट्स की जो गाय होती हैं उनके बारे में। फिर बात करते हैं POLITY के बारे में, तो POLITY के बारे में हम बात करेंगे तो आपका डीपीएसपी, राज्य नीति निर्देशक सिद्धांत, उसके अंदर आप देखोगे तो आर्टिकल नंबर जो आपका 48 है वो आपको बताता है कि भाई जो काउ स्लाउटर है यानी गाय को मारना कसाई खाने में, इसको रोकना चाहिए। हालांकि ये आपका कोई भी फंडामेंटल राइट वगैरह कुछ नहीं है, लेकिन ये राज्य को एक नीति निर्देशक सिद्धांत है। राज्य को कहे गए कि भाई आप जो गाय है पर्टिकुलर, वहाँ पे एक शब्द लिख रखा है काउ, गाय, कि इनको मारने से रोकना चाहिए, तो आप उसका जिक्र कर सकते हो। उसके बाद अगर बात करें इकोनॉमी के बारे में तो आप current affairs का इसमें टॉपिक जोड़ो कि भाई जो गाय है उसका आज के टाइम पे हम सेकंड नंबर पे मांस एक्सपोर्ट करने वाले कंट्री में से हैं। यूएसए बार बार हमको धमकी देता है कि भाई हमको डेयरी प्रोडक्ट्स जो होते हैं वो यहाँ पे इंपोर्ट करने हैं, लेकिन उसके बावजूद भी हम उनको अलाउ नहीं करते। रीज़न बिहाइंड, क्योंकि जो वहाँ की गाय होती है वो मांस खाती है अपने खाने में। उसके बाद फिर आप इसकी सिग्निफिकेंस यानी साइंस एंड टेक्नोलॉजी कि भाई जो गाय का दूध होता है उसके अंदर कोलेस्ट्रॉल की मात्रा कम होती है, विटामिन इसके अंदर बहुत अच्छे बहुत अच्छे होते हैं, कैल्शियम की मात्रा इसमें बहुत होती है। जो बच्चे होते हैं जिनकी माँ बीमार होती है जन्म के समय, जो अपने बच्चों को दूध नहीं पिला सकते, उनके लिए गाय का दूध अमृत समान माना गया है। इस तरह की आप वेरियस डायमेंशंस को कवर करते हुए अपने इस गाय के एक ऐसे को तैयार करते हो जो कि लगभग लगभग आपके 1250 शब्द के अंदर पूरा हो सकता है।
इसी तरीके से आपके वेरियस काइंड ऑफ एसेज उसके अंदर जो पूछे जाते हैं, आपको सारे के सारे जो डायमेंशन जितने आपसे हो सकते हैं वो सारे डायमेंशंस को कवर करना है और उसके बाद फिर आपका एक ऐसे तैयार होता है। आमतौर पे इस पोर्शन को बहुत ही नेगलेक्ट किया जाता है, बट माय डियर फ्रेंड्स बहुत इंपॉर्टेंट है ऐसे का पोर्शन, बहुत इंपॉर्टेंट है आपकी अंडरस्टैंडिंग हर चीज़ को लेके। रीज़न बिहाइंड, अगर आप बात करोगे हिस्ट्री की, POLITY की, ज्योग्राफी की, तो इसमें तो वो बच्चे जो कि बीए फील्ड से आते हैं, जिन्होंने हिस्ट्री अपनी ग्रेजुएशन में ले रखी है, POLITY ले रखी है, जिन्होंने ला अच्छे से स्टडी कर रखा है, ज्योग्राफी ले रखी है, उनको बीट नहीं कर पाते। लेकिन कुछ पोर्शन ऐसे होते हैं जहाँ पे चाहे कोई स्टूडेंट कंप्यूटर साइंस का है, कोई मेडिकल साइड से है, कोई इंजीनियरिंग करके बैठा हुआ है, कोई आर्ट्स लेके बैठा हुआ है, वो सारे इक्वल हो जाते हैं। और वे कौन-कौन से टॉपिक्स हैं, उनमें से एक है ये ऐसे। खैर दूसरे पेपर पे आते हैं जिसको हम बोलते हैं G S one, again two fifty marks का है। इसके अंदर कवर किया गया है Indian heritage and culture, history, geography and society. ये कुल मिला के चार पोर्शन हो गए और चारों पोर्शन में से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर इंडियन हेरिटेज एंड कल्चर की बात करें, ये आज के टाइम पे बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक बन चुका है। आमतौर पे हिस्ट्री हम समझ के चलते हैं कि भाई किसने किसको मारा था, किसके बाद कौन आया था, बट UPSC के अंदर ये पर्सपेक्टिव कोई काम नहीं आता। इसके अंदर इम्पोर्टेंस ऑफ द एम्परर और द किंग ये पूछी जाती है चीज़ें। फॉर एग्जाम्पल विजयनगर है तो विजयनगर का जो साम्राज्य, जो एम्पायर हुआ करता साउथ के अंदर, वो सबसे ज़्यादा समृद्ध आपका साम्राज्य हुआ करता और उन्होंने वहाँ पे किस किस तरह की डेवलपमेंट की, कहाँ कहाँ तक उनका व्यापार फैला हुआ था, उनके व्यापार के जो फैलने की वजह से हमारे डिप्लोमेटिक रिलेशंस अदर कंट्रीज़ के साथ आज तक कहाँ कहाँ पे एस्टेब्लिश है, ये सारी की सारी चीज़ें इसमें कवर होती है। बौद्ध धर्म, बौद्ध धर्म एक ऐसा धर्म जिसका जन्म हुआ था भारत में, लेकिन उसकी इतनी सिग्निफिकेंस अपने कंट्री में नहीं है। बाकी चाहे चाइना को ले लो, तिब्बत को ले लो, जापान को ले लो, श्रीलंका को ले लो, मलेशिया को ले लो, इंडोनेशिया को ले लो, म्यांमार को ले लो, हर जगह पे बौद्ध धर्म बहुत अच्छे तरीके से अपना पैर जमा के बैठा हुआ है। तो जो ये डिप्लोमेटिक रिलेशंस बनने वाले हैं जस्ट बिकॉज ऑफ बौद्ध धर्म, तो हमें पता होना चाहिए कि बौद्ध धर्म क्या चीज़ है। ये इन पोर्शन में पूछी जाती है। सेकंड पोर्शन आपका ज्योग्राफी हो गया। ज्योग्राफी के बारे में आपकी जो इंडिया है, इंडिया के बारे में तो आपको पता होना ही चाहिए कि कहाँ कहाँ पे कौन कौन सी रिवर्स है, कहाँ पे कौन सी माउंटेन रेंजेस हैं, दर्रे हैं।
इसके अलावा आपका जो क्लाइमेट है वो किस तरीके से वेरी करता है, और फिर आपका जो ओशियन पोर्शन आ जाता है उसके अंदर जितने भी चेंजेस होते हैं वो चेंजेस आपकी रूटीन लाइफ को कैसे चेंज करते हैं। फॉर एग्जांपल आपने सुना होगा ग्लोबल वार्मिंग के बारे में, जिसकी वजह से बात की जाती है कि जो सी लेवल है वो इंक्रीज़ कर जाएगा। अब सी लेवल इंक्रीज़ कर जाएगा तो हमको उसमें इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं महसूस होता, लेकिन इन रियलिटी आपको पता होना चाहिए कि जो मुंबई है, केरला है, इस साइड जो आपका वेस्ट कोस्ट, वेस्टर्न कोस्ट है, बहुत ज़्यादा इफेक्ट होने वाला है। वहाँ से बहुत सारे लोगों को अभी से प्लान करवाना स्टार्ट कर दिया, उनको माइग्रेट करके दूसरी जगह पे सस्टेनेबल तरीके से रहने के लिए चीज़ें प्रोवाइड करनी स्टार्ट कर दी है गवर्नमेंट ने। तो ये सारी की सारी चीज़ें आप ज्योग्राफी में पढ़ोगे। मेन बात ये है कि आप कोई भी सब्जेक्ट पढ़ रहे हो तो जस्ट ये नहीं कि आपने उसकी नॉलेज ले ली और बैठ गए। जो नॉलेज है उसकी एप्लीकेशंस, आपने हिस्ट्री पढ़ी तो उस हिस्ट्री की एप्लीकेशन देखो कि डिप्लोमेटिक रिलेशंस, या फिर जो चुनाव के अंदर बातें होती हैं, जैसे कि मॉडर्न हिस्ट्री के बारे में अभी भी आपने देखा होगा कि गांधी के बारे में, नेहरू के बारे में, सुभाष चंद्र बोस के बारे में इतनी तरह की बातें हुई हैं जो इलेक्शन के दौरान। तो ये सारी की सारी चीज़ें ये एप्लीकेशंस कहलाती है। ज्योग्राफी है, ज्योग्राफी का भी मैंने आपको बताया, मानसून हर बार आता है, कृषि से रिलेटेड जो फार्मर्स होते हैं वो किस तरह की सोइल उनके लिए ज़रूरी है, किस तरह का मौसम उनके लिए ज़रूरी है, कौन कौन सी फसल ज़रूरी है, किस मौसम के अंदर कैसे वो अपनी फसलों को बेच सकते हैं, कहाँ कहाँ पे हम इंडस्ट्री लगा सकते हैं, किस पर्टिकुलर एरिया में कौन सी इंडस्ट्री सक्सेसफुल रहेगी, ये सारी चीज़ें ज्योग्राफी के पोर्शन में पूछी जाती है। फिर आ गया सोसाइटी। आप इंडिया में कहीं भी चले जाओ, पूरे वर्ल्ड में कहीं भी चले जाओ, सोसाइटी तो आपका एक इंटीग्रल पार्ट रहेगा ही रहेगा। अगर आप किसी भी पोस्ट पे हो, पीएन से लेके बड़े से बड़े अफसर तक, तो सोसाइटी से अलग आप रह ही नहीं सकते, सोसाइटी का आपको पार्ट बनना ही पड़ेगा। तो इसलिए सोसाइटी को समझना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। तो सोसाइटी से रिलेटेड फॉर एग्जांपल वुमेन के बारे में, बच्चों के बारे में, इसके अलावा जो वीकर सेक्शंस होते हैं, डिसेबल पर्सन्स होते हैं, उसके बारे में अच्छे तरीके से स्टडी होनी चाहिए। फिर आता है आपका पेपर थ्री, जिसे हम बोलते हैं जी एस टू, जिसके अंदर पूछे जाते हैं governance, constitution, polity, social justice and international relations. इसके अंदर अगर बात करें बुकिश नॉलेज की, थर्टी टू फोर्टी परसेंट काम आएगी। तीस से चालीस प्रतिशत से ज़्यादा इसमें कोई भी फायदा नहीं है। फिर बचा जो पोर्शन, वो क्या है, सारा current affairs, सारा का सारा, चाहे वो गवर्नमेंट की स्कीम्स हो, फॉर एग्जांपल उज्ज्वला योजना। अब एक है स्कीम उज्ज्वला, एक है उजाला। अब जिसको इनके बीच में डिफरेंस नहीं पता वो वहीं पे ख़त्म।
सेम किसान क्रेडिट कार्ड के बारे में आपको पता होना चाहिए, मुद्रा योजना के बारे में आपको पता होना चाहिए, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान है उसमें कितनी सक्सेस हमने हासिल की है ये पता होना चाहिए। जितने भी सोसाइटी के अंदर सेक्शंस है उनके रिगार्डिंग हर जगह पे कोई ना कोई स्कीम लॉन्च की गई है, उसके बारे में जो current affairs के अंदर आए हुए चीज़ें हैं वो आपको क्रिस्टल क्लियर पता होनी चाहिए कि नोडल एजेंसी कौन सी है, हेडक्वार्टर पर्टिकुलर किस एजेंसी का किस जगह पे है, कौन कौन सी स्कीम के अंदर कौन कौन से एलिजिबल कैंडिडेट होंगे, किस तरीके से उस उस स्कीम का हम फ़ायदा उठा सकते हैं। बात करें इंटरनेशनल रिलेशंस की, टोटली current affair. आपकी बहुत तरह की मैगजीन्स आती हैं current affair से रिलेटेड। आप जब उनको स्टडी करते हो तो आपको पता होना चाहिए कि जैसे इंडिया के ऑस्ट्रेलिया के साथ, जापान के साथ, अमेरिका के साथ, चाइना के साथ, श्रीलंका के साथ कैसे रिलेशंस है। फॉर एग्जांपल अब करंट की बात करूँ तो नेपाल के साथ आप देख रहे हैं कि किस तरह के रिलेशंस डायनामिक मोड पे आने लग रहे हैं। तो ये आपको पूरा स्टडी करना पड़ेगा। ये आपका current affair का टॉपिक बन गया। आपका ऐसा नहीं है कि आप हर कंट्री को इंडिया के साथ जोड़ के सारे इंटरनेशनल रिलेशंस याद करोगे। जस्ट जो current affair में चले हुए हैं जिसकी कुछ सिग्निफिकेंस आ सकती है, बहुत ही इंपॉर्टेंट इफेक्ट डालते हैं जो रिलेशंस, उसके बारे में डिटेल आपको नॉलेज होनी चाहिए। फिर बात करते हैं पेपर फोर जो कि जी एस थ्री है, जिसके अंदर आपका technology, economy, biodiversity, environment, disaster management, इस तरह की बातें की गई हैं। फिर से कहूँगा थर्टी परसेंट बुकिश नॉलेज काम करेगी जो कि एक बेसिक होती है। उसके अलावा चाहे वो आपका टेक्नोलॉजी, चाहे वो आपका इकोनॉमिक्स, सारा का सारा पोर्शन आपका current affair से ही रिलेटेड है। टेक्नोलॉजी के अंदर बात करें या साइंस एंड टेक्नोलॉजी की बात करें तो आमतौर पे समझा जाता है कि भाई सिक्स्थ क्लास से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक या टेंथ क्लास तक की एनसीईआरटी पता होनी चाहिए। ये अभी तक जो बात कही जाती है, कुछ टीचर कहते हैं, कुछ नहीं कहते हैं, कुछ बच्चे मानते, कुछ नहीं मानते, बट मेरी पर्सनल राय ये है कि अगर आप पिछले कुछ सालों का ट्रेंड देखोगे, सिर्फ और सिर्फ current affair के जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड बातें हैं वही आपको पता होनी चाहिए। ट्रेडिशनल आज के टाइम पे नहीं पूछा जाता साइंस एंड टेक्नोलॉजी के बारे में। एनवायरनमेंट की बात करें तो टोटली current affair से क्वेश्चन आते हैं। डिजास्टर मैनेजमेंट टोटली आपका current affair से रिलेटेड है। इकोनॉमी की बात करें तो बजट सर्वे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इसके अंदर। अगर बजट सर्वे की आपको नॉलेज नहीं है, आप ये पोर्शन क्लियर कर ही नहीं सकते। नेक्स्ट बढ़ते हैं पेपर फाइव, जिसको हम जी एस फोर भी बोलते हैं, very important, ethics, integrity and aptitude. अब ये वो टॉपिक आ जाता है जिसको हर एस्पिरेंट जो स्टूडेंट होता है वो इग्नोर करने की कोशिश करता है, जैसे कि मैंने बताया था एसए के बारे में।
लेकिन अगेन ये आपका गेम चेंजर सब्जेक्ट है। और सबसे बड़ी ये बात है कि आप इसको कितने भी किताब पढ़ लो, लेकिन अगर आप इसकी गहराई नहीं समझ पाए तब तक ये सब्जेक्ट क्लियर नहीं हो सकता। इसके अंदर जो केस स्टडी आते हैं, जो इसके अंदर क्वेश्चन की फ्रेमिंग होती है, टोटली आपका व्यू इसके अंदर आप आंसर बनता है। अगर आपका व्यू अच्छे तरीके से प्रिपेयर नहीं है, आपके ओपिनियंस एट पार UPSC नहीं है, तो ये आपकी जो आंसर राइटिंग है बिल्कुल फेल हो जाने वाली है। आपकी जितने भी आंसर राइटिंग है वो टोटली UPSC जैसा क्वेश्चन फ्रेम करने लग रही है, टोटली उसको हिट करते हुए आपकी आंसर राइटिंग होनी चाहिए। आपके व्यू उस चेक करने वाले बंदे के सामने ऐसे हों कि वो उस चीज़ को इग्नोर कर ही ना पाए। तो इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए जो एथिक्स है इसको प्रिपेयर करना पड़ता है, केस स्टडी आते हैं इसके अंदर, वो आपको तैयार करने पड़ते हैं। फिर आपके पास पेपर सिक्स एंड पेपर सेवन जो आपके आपके ऑप्शनल होते हैं, पूरी लिस्ट होती है, आप वो देख सकते हो। Chemistry, physics, math, agriculture, animal husbandry, biotechnology, medical की सब्जेक्ट्स होते हैं, POLITY के होते हैं, पॉलिटिकल साइंस, सोशियोलॉजी, एंथ्रोपोलॉजी, पूरी लिस्ट है। बहुत सारे इसके अंदर सब्जेक्ट्स हैं, आप कोई भी एक चूज़ कर सकते हो, सिर्फ एक ही चूज़ करना है, लेकिन उसके पेपर दो होते हैं जो कि 250 250 मार्क्स के होंगे। फिर से मैं कहूँगा गेम चेंजर। कुल मिला के अगर आप इस मेंस वाले पोर्शन को देखते हो जिसके अंदर हमने ऐसे G S one, G S two, G S three, G S four और ऑप्शनल देखे, तो जो आपका मेजर फोकस होना चाहिए, जहाँ पे सारे के सारे स्टूडेंट, चाहे वो किसी भी स्ट्रीम से हो, आर्ट से हैं, इंजीनियरिंग से हैं, मेडिकल से हैं या किसी और सर्विस से हो, किसी भी और ट्रेंड से हो, वे सारे इक्वल हो जाते हैं। वो आपके पास कौन कौन से बनते हैं, जैसे पहला आपका एस ए, उसके बाद फिर आपका जी एस थ्री यानी पेपर फोर की बात कर रहा हूँ मैं, जहाँ पे टोटली current affair का पोर्शन होगा, और उसके बाद आपके पास paper five, paper six, paper seven, ये वे चीज़ें आ जाती हैं जहाँ पे सारे के सारे इक्वल हो जाते हैं। यहाँ पे आपकी टोटली कितनी मेहनत आपने की है, कितनी बार आपने रिवीजन की है, कितनी आपकी क्लैरिटी है, ये सारी की सारी चीज़ें काम आएगी आपके। और जब आप इस मेंस एग्जाम को क्रैक कर जाते हो तब आपके पास फेज़ थ्री, जिसको हम बोलते हैं पर्सनैलिटी टेस्ट या इंटरव्यू, वो कंडक्ट होता है, जो कि 275 मार्क्स का होगा। अब इसके अंदर भी कई सारे लोग सोचते हैं कि हमें बहुत सारे इसके अंदर रट्टे मार के जाने हैं, बहुत सारी नॉलेज लेके जानी है, बहुत सारी आपको चीज़ें तैयार होनी चाहिए। अरे भाई, जो आपकी नॉलेज चेक होनी थी वो आपकी हो चुकी है। आपसे इतने सारे एग्जाम जो लिए हैं वो आपकी नॉलेज चेक करने के लिए ही लिए हैं। अब जो पर्सनैलिटी टेस्ट होगी या फिर इंटरव्यू होगा, इसमें आपको इस तरीके से चेक किया जाएगा कि हालात कैसे भी आए, आप मेंटली कितने स्ट्रोंग हो।
इंसान को मौत नहीं बल्कि उसकी सोच मारती है, और इंसान को चाहे वो मर भी जाए लेकिन उसकी सोच उसको जिंदा रखती है। तो आपकी सोच जितनी मजबूत होगी आप इसके अंदर उतने ही नंबर ग्रैब कर सकते हो। मेंटली स्ट्रोंग होना इस पोर्शन का सबसे ज़्यादा एसेंशियल पार्ट है। नॉलेज हो या ना हो डजेंट मैटर, क्योंकि पैनल के अंदर सिर्फ ये नहीं है कि तीन चार बंदे ऐसे होंगे जो आपका इंटरव्यू लेंगे, वहाँ पे एक साइकेट्रिस्ट भी होता है जो आपकी पर्सनैलिटी टेस्ट करता है, जो आपकी हर मूवमेंट को ऑब्जर्व करता है कि ये मेंटली कितना प्रिपेयर है इस पोस्ट के लिए। क्योंकि जो अधिकारी लगता है, जो ऑफिसर लगता है इन पोस्ट पे जाने के बाद, उनकी ना तो कोई रात होती ना उनका कोई दिन होता। मेंटली इतना ज़्यादा स्ट्रेस होता है कि बहुत सारे ऐसे होते हैं जो क्रैक हो जाते हैं, जो इस जॉब को कंटिन्यू कर ही नहीं पाते, क्विट कर जाते हैं वो बाद में। लेकिन जो अपनी फैमिली को भी अच्छे से रख पाए, जो अपनी जॉब को भी अच्छे से रख पाए, वो इसमें लॉन्ग टर्म तक बहुत ही सक्सेसफुल बंदा निकल के माना जाता है। ठीक है, तो इस तरीके से अगर हम कैलकुलेशंस करें तो आपके पास कुल मिला के जो स्कोर होगा वो 2025 यानी 2025 नंबर का आपका स्कोर तैयार होता है, जिसमें से आपकी कट ऑफ लिस्ट तैयार होती है, जिसके बाद कोई फाइनल सिलेक्शन आपको मिल जाता है। ठीक है, अब बात करते हैं इसकी बुक लिस्ट के बारे में। तो सबसे पहले POLITY के बारे में। POLITY के बारे में एम लक्ष्मीकांत indian polity, जिसको कि बाइबल बोला गया है POLITY के बारे में, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जितने भी आपके बेसिक कंसेप्ट्स हैं गवर्नेंस के बारे में, POLITY के बारे में, वो सारे के सारे इस किताब के अंदर बहुत खूबसूरत तरीके से दे रखे हैं। लेकिन जो लैंग्वेज है, लैंग्वेज को समझने के लिए आपको हमेशा एक गाइड की जरूरत ज़रूर पड़ेगी। मैं ये नहीं कहता हूँ कि आपका मेंटल लेवल कमज़ोर है, लेकिन ये बात ज़रूर कहूँगा कि जिस चीज़ को समझने में आपको अगर छः सात घंटे लग जाएंगे, अगर कोई गाइड होगा तो वही बात आपको एक घंटे में समझ में आ सकती है। क्योंकि किताब का जो लिखने का तरीका है वो कुछ ऐसा भी है कि जो चैप्टर नंबर एक है वो चैप्टर नंबर दस से रिलेटेड है, चैप्टर नंबर चार चैप्टर नंबर तीन से रिलेटेड है, चैप्टर नंबर तीन चैप्टर नंबर ग्यारह से रिलेटेड है। तो इस तरीके से जो इंटर रिलेशंस हैं वो आप प्रिपेयर करने में बहुत ज़्यादा टाइम लगा दोगे, बहुत ज़्यादा एक दिमाग के ऊपर बर्डन बन जाता है। तो इसलिए गाइड का होना ज़्यादा ज़रूरी है इस सब्जेक्ट को कवर करने के लिए। और जब आपकी इसके ऊपर होल्ड हो जाता है तो आप अच्छे तरीके से सारी की सारी current affairs को समझ पाते हो। नेक्स्ट चलते हैं ज्योग्राफी के बारे में। ज्योग्राफी के बारे में बहुत सारी किताबों की एक पूरे पूरे बंडल बनाते हैं लोग, लेकिन मैक्सिमम पोर्शन जो पूछा जाता है current affairs से पूछा जाता है। बेसिक आपको नॉलेज पता होनी चाहिए बेसिक बुक्स में से। जैसे आपकी जो प्लस वन प्लस टू की एन सी आर टीज़ है, ये तो आपको बाय हार्ट याद होनी चाहिए, और प्लस वन प्लस टू में से भी जो प्लस वन वाली है वो खासकर।
क्योंकि जो प्लस टू है उसके अंदर थोड़ा बहुत current affairs से रिलेटेड दे रखा है, लेकिन ये किताबें अपडेट होती हैं कई सालों के बाद, तो इसलिए जो current affairs <laughs> इनके अंदर मेंशन है वो रियलिटी में current affairs नहीं होता, ये अपडेटेड डाटा होता ही नहीं। लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो कि आपको डेफिनेशंस हो गई, कुछ, कुछ टर्म्स टर्मिनोलॉजीज जो दे रखी हैं वो आपको पता होनी चाहिए। लेकिन जो आपकी प्लस वन वाली जो नीचे वाली दोनों की दोनों किताबें हैं ये आपको बाय हार्ट याद होनी चाहिए। इसमें से दो तीन क्वेश्चन हर साल आते हैं, इसमें कोई डाउट ही नहीं है। उसके बाद फिर बात करते हैं जो साइड में किताब मेंशन कर रखी है जी सी लियोंग, जो कि पीला कलर, कलर है जिसका, बहुत ही अच्छी किताब है, डायग्राम्स दे रखे हैं बहुत अच्छे तरीके से, इसने हर चीज़ों को बिल्कुल बेसिक से लेके हाई लेवल तक समझा रखा है। ये किताब करनी आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जब आंसर राइटिंग होगी तो ये आपको बहुत हेल्प करेगी। इसके अंदर जो पॉइंट्स दे रखे हैं, जो आप इसके अंदर लाइन जो टर्मिनोलॉजी दे रखी है और जो जिस तरीके से इसने डायग्राम से समझा रखे हैं, बहुत हेल्पफुल रहेंगे ये आपके लिए। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट आ गया आपके पास हिस्ट्री का portion, ancient and medieval history. देखिए एंशिएंट एंड मेडिवल हिस्ट्री की बात करें तो आज के टाइम पे इसकी वेटेज कम है। आपके एग्जाम में जैसा कि मैंने सिलेबस में दिखाया था आपको, हेरिटेज कल्चर वहाँ से क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं, नहीं जिसको हम आर्ट एंड कल्चर भी बोल सकते हैं, और दूसरा मॉडर्न हिस्ट्री वहाँ से क्वेश्चन आते हैं। एंशिएंट मेडिवल, ये अगर आप इस पर्सपेक्टिव से पढ़ोगे कि किसने किसको मारा, किसके बाद कौन आया, वो आपका बिल्कुल फेल तरीका है। लेकिन मैं ये भी नहीं कहता कि आपको उस चीज़ का पता ही नहीं होना चाहिए, आपको ये ज़रूर पता होना चाहिए कि किसके बाद कौन आया, क्योंकि जब आप आर्ट एंड कल्चर पढ़ोगे तो उसके अंदर वेरियस किंग्स ने जो डेवलपमेंट की है उसी को स्टडी करोगे, और जब तक आपको यही नहीं पता होगा कि ये किंग किस डायनेस्टी से था, इसका आना कैसे हुआ, इसकी मेंटेलिटी क्या थी, तो आप इसके बनाए हुए आर्किटेक्चर को भी नहीं अच्छे से समझ पाओगे। यानी आपको बेसिक नॉलेज होनी चाहिए किंग्स के बारे में, डायनेस्टीज के बारे में। उसके अलावा ज़्यादा डीप में नहीं पढ़ना। उसके अलावा अगर तैयारी करनी है तो प्लस टू की जो न्यू एन सी ई आर टी हैं, जिसके तीन पार्ट हैं, थीम्स इन इंडियन हिस्ट्री, ये आपको प्रिपेयर करने हैं बाय हार्ट। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं। अब जैसे कि सिलेबस में भी मेंशन था Indian heritage and culture, syllabus के अंदर ही मेंशन था ये चीज़, एंशिएंट मेडिवल सिलेबस के अंदर मेंशन नहीं था। तो उसके हिसाब से आपके पास दो किताब हैं, जो पहली है प्लस वन की एन सी ई आर टी, फिर से कहूँगा बाय हार्ट एक एक चीज़ आपको पता होनी चाहिए, याद होनी चाहिए, लर्न होनी चाहिए, और वो भी समझ समझ के, ताकि आप उसके ऊपर डेवलपमेंट कर सको आंसर राइटिंग में। सेकंड जो इसकी एक सप्लीमेंट है वो है आपके पास नितिन सिंघानिया। नितिन सिंघानिया आज के टाइम पे एक आई ए एस ऑफिसर है, जिन्होंने अपनी नोट्स बनाए थे इंडियन कल्चर को लेके, और वो आज तक पूरे पूरे इंडिया में कोई भी तैयारी करता है तो उनके नोट्स को ज़रूर स्टडी करता है। उनके नोट्स भी हैं और उस उनकी एक किताब भी है।
तो जो किताब है, किताब तो बहुत ही वास्ट है, आप किताब में से तैयारी कर सकते हो, but selected topics, cover to cover नहीं पढ़ना। लेकिन अगर आप बात करोगे इनकी नोट्स की तो आपको इंटरनेट से अवेलेबल हो जाते हैं वो, और जो नोट्स हैं वो आपको लाइन टू लाइन सारे याद करने हैं, क्योंकि उसके अंदर बिल्कुल इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंट सिलेक्टेड टॉपिक ही कवर कर रखे हैं उन्होंने, बहुत ही अच्छे तरीके से उन्होंने बना रखे हैं नितिन सिंघानिया जी ने। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं मॉडर्न हिस्ट्री के बारे में। तो इस किताब के बारे में मुझे नहीं लगता कि कुछ ज़्यादा बताने की ज़रूरत है। स्पेक्ट्रम राजीव अहीर जी की किताब है, आईपीएस ऑफिसर है वो एक, उन्होंने इस किताब को लिखा है। लेकिन जो ये किताब है 2017 जो इसका एडिशन हुआ करता वो एक लिमिटेड एडिशन था, उसके अंदर जो पोर्शन हुआ करते सारे के सारे आपके इजीली कवर होने वाले थे, लगभग 500-600 के आसपास उसके पेज हुआ करते। लेकिन 2018-19 में जो डेवलपमेंट हुई है इस किताब की, आज के टाइम पे 800-900 पेजों की हो चुकी है। तो फिर से कहूँगा कि जो इसके कुछ न्यू चैप्टर्स ऐड किए गए हैं वे हिस्ट्री ऑप्शनल वाले जो सब स्टूडेंट्स होते हैं उनके पॉइंट ऑफ व्यू से किए गए हैं। तो इसको पढ़ते हुए थोड़ा सा आपको पेशेंस भी रखना है, थोड़ा सा आपको सिलेक्टेड एरिया भी कवर करना है अगर आप इंडियन हिस्ट्री ऑप्शनल ऑप्ट नहीं कर रहे हो तो। और अगर आप इंडियन हिस्ट्री ऑप्ट करने लग रहे हो तो ये आपके लिए बेस्ट बुक है, हर चीज़ को कवर किया गया है। तो बहुत ही अच्छी किताब है, इसको ज़रूर कीजिए। अगर आप शुरू से देखोगे तो हिस्ट्री ने बहुत ज़्यादा किताबें कवर कर ली हैं। बेसिक हो गया, तीन किताबें आपकी प्लस टू वाली हो गई, दो किताबें आपकी आर्ट एंड कल्चर वाली होगी, और उसके बाद फिर मॉडर्न होगी। इन शॉर्ट अगर मैं हिस्ट्री की बात करूँ तो आपकी किस्मत इसके अंदर बहुत मेजर रोल प्ले करेगी, क्योंकि हिस्ट्री बहुत ही वास्ट सब्जेक्ट बन जाता है। इसकी प्रिपरेशन में जस्ट मॉडर्न और आर्ट एंड कल्चर इसके ऊपर ज़्यादा फोकस रखना आपको, बाकी जो आपका पोर्शन इसका बच जाता है तो आप उसको सिक्रीफ उसको आप सेक्रीफाइस मत करना, क्योंकि आपको जो भी प्रिपरेशन करनी है उसमें इनपुट और आउटपुट रेशो को मेंटेन करते हुए करनी है कि आपने जितना उसके अंदर लेबर पोर किया है, लेबर आपने उसमें डाली है, उस हिसाब से आपको आउटपुट मिल रहा है नहीं मिल रहा। ऐसा ना हो कि आप छः महीने सिर्फ हिस्ट्री करने में ही निकाल दो और उसके बाद फिर और जो पोर्शन है वो आपकी कवर ही ना हो। और ऐसा नहीं होता कि आपके UPSC एग्जाम में सिर्फ हिस्ट्री पूछा जाएगा, ठीक है। तो इस बात को आपको ध्यान में रखना है कि जो आपकी सबसे इंपॉर्टेंट पोर्शन रहेंगे वो आपकी फर्स्ट प्रेफरेंस पे मॉडर्न हिस्ट्री रहेगी, सेकंड पे फिर आपकी आर्ट एंड कल्चर रहेगी, और टाइम बचे तब आप एंशिएंट मेडिवल की तरफ देखना, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं एनवायरनमेंट। एनवायरनमेंट में आपके पास आई एस शंकर जी का एक बहुत अच्छा कंपाइलेशन है। इस किताब में जो आपके I F S Indian forest services के बारे में बात कर रहा हूँ मैं, उससे रिगार्डिंग तो सारा सारा मटेरियल इस किताब में मिल जाएगा। लेकिन अगर आप UPSC सिविल सर्विसेज के बारे में बात करोगे तो इसमें से फिर से सिलेक्टेड टॉपिक से उठाने हैं। मेजरिटी यानी 80% जो आपके एग्जाम में अपीयर होगा current affairs से ही होगा। current affair प्रिपेयर करना कंपलसरी है, उसके बिना नहीं होगा ये सब्जेक्ट।
नेक्स्ट इकोनॉमिक्स की बात करें, इकोनॉमिक्स के बारे में वैसे तो जो रमेश सिंह की जो किताब है वो बहुत ही अच्छी है, बट थोड़ी लेंथी पड़ती है। और अगर आप बात करें कि भाई हमें तो जस्ट प्री के हिसाब से और मेंस के हिसाब से ही तैयारी करनी है, इकोनॉमिक्स हमने अपना मेंस का सब्जेक्ट नहीं ले रखा है, तो बेस्ट किताबें आपकी रहेंगी जैसे आपकी बेसिक कंसेप्ट के लिए शंकर गणेश, और इसके बाद जो बजट और जो सर्वे फरवरी के महीने में, मार्च के महीने में जो आते हैं, ये ये आपको बाय हार्ट याद होनी चाहिए, हर चीज़ याद होनी चाहिए। current अफेयर का जितना भी आपके पास पोर्शन इकट्ठा होता है जून से लेके जून तक का, वो सारा का सारा आपको याद होना चाहिए। तो आपको किसी भी और किताब की ज़रूरत पड़ेगी ही नहीं, क्योंकि उनके अंदर हर चीज़ कवर की गई है। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं जो आपने <clears throat> देखा था कि जी एस फोर एथिक्स के बारे में, इसके बारे में किताब कौन सी रहेगी। तो देखिए फिर से कहूँगा कि जो इसकी किताब तो है आपके पास, जो मैंने आपको यहाँ पे मेंशन कर दी लेक्सिकन की, मोस्टली जो टॉपर्स होते हैं वो इसी किताब को स्टडी करते हैं। बहुत ही अच्छी किताब है लिखी हुई, केस स्टडी इसके अंदर बहुत सारे दे रखे हैं, बहुत अच्छे तरीके से दे रखे हैं। लेकिन फिर से बिना टीचर के इस किताब को करना भी थोड़ा सा आपके लिए डिफिकल्ट रहेगा, तो कोई ना कोई आपका इसमें गाइड होना ज़रूरी है एथिक्स के बारे में, ताकि आप उसकी मेन एसेंस को समझ पाओ। क्या होता है कि जब हम किताबें पढ़ते हैं तो हम उसका इंटरप्रिटेशन अपनी मेंटेलिटी और अपने माइंड के हिसाब से बना लेते हैं। अब वो किताब तो हमको रोकेगी नहीं कि जो हम सोच रहे हैं, जो हम इंटरप्रिटेशन बना रहे हैं वो सही है या गलत है। हाँ, लेकिन अगर आपके पास कोई गाइड है, कोई फ्रेंड है, कोई टीचर है, तो वो आपको ज़रूर इस चीज़ के लिए रोकेगा कि रुक, यहाँ पे गलत तरीके से तूने इसको इंटरप्रेट कर लिया है, गलत तरीके से सोच लिया है, ये ये नहीं, इस तरीके से ठीक होएगा। तो इसलिए ध्यान रखना, एथिक्स आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, आसान है, इग्नोर मत करना इसको। उसके बाद फिर हमने जी एस वन में देखा था कि सोसाइटी का एक पार्ट था, सोसाइटी के लिए कौन सी किताब पढ़े। नो डाउट जो current अफेयर मैगजीन्स आती हैं मार्केट के अंदर, उसके अंदर सोसाइटी को लेके एक अलग से पोर्शन होता है, बट फिर भी बेसिक्स के लिए आपको जो प्लस वन एन सी आर टीज़ हैं इंडियन सोसाइटी की और social change and development in India, ये किताबें आपकी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी। आपको बेसिक्स का पता होगा, आपको सोसाइटी का पता होगा कि किस तरीके से सोसाइटी हमारी एमर्ज हुई है, क्या क्या इसके अंदर चेंजेस आए हैं, किस किस तरीके से हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से लेके इकोनॉमिकल पॉइंट ऑफ व्यू से लेके पॉलिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से लेके सारे के सारे डायमेंशन को कवर करते हुए आज जिस हम पोजीशन पे खड़े हैं उसकी सारी डिटेल इन किताबों में आपको मिल जाएगी। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये किताब, ठीक है। अब इन किताबों को देखने के बाद अब ये देखते हैं कि इतना study material तैयार कर लिया हमने, current affairs भी हमने तैयार कर लिए, तो हम इस एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए कितना स्कोर चाहते हैं, कितना स्कोर हमारा आना चाहिए कि हम इस एग्ज़ाम को क्रैक कर जाएं, यानी कट ऑफ। तो कट ऑफ के बारे में बात करते हैं। वैसे तो अभी 2018 रिसेंटली की मैं बात करने लग रहा हूँ, इसकी तो हमें सारी की सारी कट ऑफ की जानकारी है, नेट के ऊपर मिल जाएगी। 2019 इसका भी इंटरव्यू बचा हुआ है, इसलिए इसके बारे में मैं अभी बात नहीं करूँगा। तो आप देख सकते हो जो सी एस सी प्रीलिम्स हुआ था, प्रीलिम्स के अंदर जो कट ऑफ गई थी जनरल के लिए वो 98 गई थी। ओबीसी और एससी का भी आप देख सकते हो। एक बात आप खुद सोचना, आपका मार्क्स जो दे रखे थे इसमें मैक्सिमम मार्क्स प्री के अंदर वो 200 थे, लेकिन यहाँ पे कट ऑफ कितनी है 98, हाफ से भी कम। मेंस की बात कर लेते हैं, जो मेंस का एग्जाम हुआ 1750 का, 1750, 1750 मार्क्स का, और उसके अंदर जो जनरल की कट ऑफ गई वो कितनी है 774 नंबर, 774, हाफ से भी कम। अब बात करते हैं सीएससी फाइनल। अब जो फाइनल मार्क्स बनाए हुए हैं आउट ऑफ 2025 यानी 2025 नंबर, इसके अंदर आपके प्रीलिम्स वाले इंक्लूड नहीं है, सिर्फ मेंस वाले और प्लस में 225 जो इंटरव्यू के हमने अभी देखे थे वे नंबर इसके अंदर इंक्लूड है। तो जो फाइनल सिलेक्शन हुआ था, जो उसकी कट ऑफ लगी थी वो कितनी थी जनरल में 982, 982, ध्यान से देखना, फिर से हाफ से कम। जो इसके अंदर टॉपर होते हैं उनकी जो परसेंटेज निकालोगे आप कि भाई टोटल मार्क्स कितने थे, मार्क्स ऑब्टेन्ड कितने थे, तो 53 से लेके 55% तक ही मार्क्स अचीव होते हैं। और इसीलिए इस एग्ज़ाम को सबसे टफ एग्ज़ाम इंडिया का माना जाता है, क्योंकि इतनी सारी तैयारी करने के बाद भी आप 60% को भी अचीव नहीं कर पाते हो। बहुत सारी चीज़ें हो जाती हैं। current affair, हर महीने एक नई मैगजीन आ जाती है 100 पेजों की, तो सोचो आपकी 12 किताबें तो आपकी नई होगी जिसमें हर किताब के अंदर 100 पेज नए आए हैं, और वो प्रिपेयर करने with fact, with figures, with understanding, आपको सारी चीज़ें याद भी रखनी है। किताबें पढ़नी मुश्किल नहीं होती, किताबें रिटेन रखनी, किताबों के जो कंसेप्ट है उनको इंटररिलेट करना, ये, ये एक टफेस्ट पार्ट है आपकी स्टडी का। अगर बात करें इसकी तैयारी की, तो तैयारी करने के लिए कोई ऐसा नहीं है कि पर्टिकुलर टाइम टेबल मैं आपको बता दूंगा, आप वो फॉलो करो आप सक्सेस हो जाओगे। हर एक का अपना खुद का एक स्ट्रेटेजी होती है, हर एक का खुद का अपना टाइम टेबल होता है, वो उस हिसाब से स्टडी करेगा। पहली बात। दूसरी बात, इसकी तैयारी के अंदर आप 6 घंटे पढ़ो, 10 घंटे पढ़ो, 15 घंटे पढ़ो और चाहे 4 घंटे पढ़ो, लेकिन हर रोज बिल्कुल कंसिस्टेंटली पढ़ो, तब जाके सक्सेस मिलेगी।
मैं अपने करियर में कई लोगों को देख चुका हूँ जो कभी कभी बारह घंटे पढ़ते हैं, कभी दो घंटे पढ़ते हैं, कभी पढ़ते ही नहीं और कभी दस घंटे पढ़ते हैं। और कभी तो एक दिन ऐसा आ जाता है उनका कि वो सोते ही नहीं है, चौबीस के चौबीस घंटे पढ़ते हैं, लेकिन अगले दो दिन तक वे बेहोश होकर सोने लग रहे हैं। तो जो ये इरेगुलरिटी होती है स्टडी टाइम में, इसको मेंटेन करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। जब आप ऑफिसर बन जाते हो तो आपकी लाइफ के अंदर बहुत सारे चैलेंजेस आते हैं, बहुत सारे आपके पास ऐसे इवेंट आते हैं कि जहाँ पे आपको बिल्कुल फुर्सत नहीं निकलती, ठीक है। तो उसी टाइम पे आपको आपके ऑफिस का जो रेगुलर वर्क है वो तो संभालना ही संभालना, उसके अलावा जो एक नई जिम्मेवारी आई है वो भी संभालनी है, उसके साथ साथ आपको अपनी फैमिली भी संभालनी है। इतनी सारी चीज़ों को बैलेंस करके चलना, ठीक है, तो उसके लिए आपको मेंटली स्ट्रोंग होना पड़ता है, आपको एक कंसिस्टेंसी अपने काम में लेके आनी पड़ती है, आपको एक रेगुलरिटी अपने काम में रखनी पड़ती है। एक साल तक लगातार अगर कोई भी स्टूडेंट पर्टिकुलर टाइम टेबल को फॉलो करते हुए, ठीक है, विद माइंड बैठेगा। कई बच्चे ऐसे होते हैं जो बैठते हैं छः घंटे लेकिन माइंड की प्रेजेंस होती ही नहीं। तो आपको जब इसकी तैयारी करनी है तो जस्ट ये नहीं है कि आप बैठे हो, आपकी प्रेजेंस ऑफ माइंड वो सबसे ज़्यादा चाहिए, कंसंट्रेशन चाहिए, मोबाइल यूट्यूब ये बिल्कुल साइड में चाहिए, तब जाके तो इस एग्ज़ाम की प्रिपरेशन हो पाती है। अदरवाइज़ बहुत से होते हैं जो जोश में स्टार्ट करते हैं और बाद में फुस होके निकल जाते हैं, या फिर कहते हैं कि इससे अच्छा तो मैं SSC, बैंक पीओ या अदर एग्ज़ाम की तैयारी कर लेता। इस एग्ज़ाम को जब आप एम बना लेते हो तो ये कोई गारंटी नहीं है कि एक साल में कवर होगा, दो साल में होगा, तीन साल में होगा, क्योंकि किसी साल आपका हिस्ट्री का पोर्शन ज़्यादा आ जाता है, किसी साल आपका ज्योग्राफी का आ जाता है, किसी साल आपका इकोनॉमिक्स का, POLITY का ज़्यादा आ जाता है। और इतनी सारी चीज़ें माइंड में रिटेन करना भी अपने आप में बहुत बड़ा चैलेंज है। लेकिन उसके बावजूद भी कंसिस्टेंसी अगर आपकी रहती है तो आपका एक साल में नहीं, दो साल में नहीं, तीन साल में नहीं, कभी ना कभी तो होगा ही होगा। और फिर भी अगर आप ये मान के चलते हो कि हमारे जितने चांस थे, हमारे जितना एज था, हमने वो पूरा यूटिलाइज कर लिया, उसके बावजूद भी हमारा एग्ज़ाम क्लियर नहीं हुआ, तो भी जब आप इस एग्ज़ाम की तैयारी करके अपनी किसी भी सोसाइटी में बैठते हो, सोसाइटी के लोगों के साथ बात करते हो, आपकी मेंटेलिटी में और एक सामान्य आदमी की मेंटेलिटी में दिन रात का फ़र्क बन जाता है। मैंने जैसे पहले बताया था, इंसान अपने विचारों से महान बनता है। आपके विचार उस लेवल तक पहुंच जाते हैं कि आप गवर्नमेंट को समझ पाते हो, आप सोसाइटी को समझ पाते हो। आप कल को अगर कोई अपना बिजनेस स्टार्ट करते हो, कल को कोई और दूसरा काम स्टार्ट करते हो, या कल को कोई दूसरे एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करते हो, तो वो आपको बहुत ज़्यादा आसान लगेगी। आपकी अंडरस्टैंडिंग लेवल उस लेवल तक पहुंच जाता है कि जिसके बाद आप अपने आप को सोसाइटी से बिल्कुल अलग और एक अलग लेवल पे ही महसूस करोगे।
ठीक है, तो UPSC की जो प्रिपरेशन है वो हर स्टूडेंट को लाइफ में एक बार तो जरूर करनी चाहिए, क्योंकि UPSC तो सिर्फ एक ही बात कहता है कि आप अपने देश को जानो, आप अपने इंडिया को जानो। अगर आपको अपने इंडिया, अपने देश के बारे में जानकारी है, आप ये एग्जाम क्रैक कर सकते हो। क्योंकि आपने देखा अभी जो मैंने डिस्कस किया, मेजर पोर्शन कहाँ से कवर होने लग रहा है, current affairs से कवर होने लग रहा है। चाहे आपकी ज्योग्राफी है, इकोनॉमिक्स है, POLITY है, इनकी जो बुक है वो तो एक बेसिक है, लेकिन जो उनकी एप्लीकेशंस है, सरकारें कैसे बदलने लग रही हैं, सरकार क्या रणनीति लेके, स्ट्रेटेजी लेके आने लग रही है, स्कीम्स क्या लेके आने लग रही है, ये तो current affairs है। यही तो आप अपनी सोसाइटी की हेल्प कर सकते हो। अगर आपको इन चीज़ों का पता है तो आपका UPSC एग्ज़ाम आराम से क्लियर हो जाता है। लेकिन अगर आप इसको अपने माँ बाप के कहने से या किसी अदर फैक्टर की मजबूरी से प्रिपरेशन करने लग जाते हो, ये एग्ज़ाम कवर नहीं होगा, आप बहुत ज़्यादा बर्डन महसूस करोगे। उससे अच्छा कि आप अपनी लाइन पहले ही बदल लो, बिना किसी बर्डन के, सिर्फ इसलिए कि आप इंडिया को जानना चाहते हो। इस फीलिंग के साथ अगर आप इस एग्ज़ाम की तैयारी करोगे, एग्ज़ाम की तैयारी भी होएगी, आपकी पर्सनैलिटी में चेंज भी आएगा और एग्ज़ाम क्रैक भी होगा। ठीक है, तो इसी नोट के साथ आज की मैं वीडियो ख़त्म करूँगा। इस कोर्स के रिगार्डिंग कोई भी जानकारी चाहिए तो आपके पास नंबर है, आप इस नंबर पे संपर्क कर सकते हो। किसी भी तरह की गाइडेंस चाहिए आपको, बिल्कुल आपको गाइड किया जाएगा। आप कभी भी मिलने आ सकते हो जब भी टाइम हो। ठीक है, तो कभी भी आप इस प्रिपरेशन के दौरान अपने आप को अकेला मत महसूस करना, हम आपके हमेशा साथ रहेंगे। तो इसी नोट के साथ thank you, bye.